दोस्तों, pakistan की इकोनॉमिक कंडीशन बहुत बुरी हालत में है और pakistan किसी भी तरीके से उसको रिकवर नहीं कर सकता है। उसके ऊपर आज हमारे पास एक editorial आया है, बाउली क्राइसिस जो कि pakistan की रेजिलियंस को डिप्लीट कर रहा है। अब एस अकबर जाइदी जो कि एक पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं, कराची के बैंक के हेड भी हैं, अब ये pakistan की कंडीशंस पे हमें बता रहे हैं। अब ये इसको हम आंसर राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे, रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे। ये जन, जनरल अवेयरनेस है, ये जनरल अवेयरनेस का पार्ट है कि आखिरकार pakistan में ऐसा चल क्या रहा है जिसकी वजह से उसकी कंडीशन श्रीलंका के साथ कंपेयर की जा रही है। अब pakistan में कुछ फैक्टर्स को देखें जो कि editorial में मेंशन किए गए हैं फॉर क्राइसिस इन pakistan, तो बेसिक रीज़न यहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बोला जा रहा है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ना कि सिर्फ सेंटर पे बल्कि प्रोविंसेस पे भी है, और कहीं ना कहीं इमरान खान की गवर्नमेंट या इमरान खान की पार्टी रिस्पॉन्सिबल है और रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन एक नया निकल के अभी तक नहीं आया है। दूसरा, फॉरेन रिजर्व्स जो हैं pakistan के वो बहुत बुरी तरीके से डिक्लाइन करते हुए जा रहे हैं। फॉरेन रिजर्व्स भी उनके पास बहुत कम है। आईएमएफ की कंडीशन जो है लोन प्रोवाइड करने की वो बहुत स्ट्रिंजेंट कंडीशन है, तो वो भी हम देखेंगे क्या है। और पॉलिटिक्स में आर्मी का कंट्रोल है। ये सारे फैक्टर्स pakistan की क्राइसिस को इंक्रीज कर रहे हैं। तो यहाँ पे ऑथर कह रहे हैं सबसे पहले कि pakistan अब कोई स्ट्रेंजर नहीं रहा क्राइसिस के लिए। pakistan की हिस्ट्री में बात करें तो 1947 से सबसे पहली क्राइसिस जो हुई थी वो रेफ्यूजी क्राइसिस थी। उसके बाद 14 मिलियन पीपल लगभग बॉर्डर क्रॉस किए और pakistan को इन सभी डेवलपमेंट के साथ तब डील करना पड़ा जब उसके पास किसी भी तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट नहीं था। फर्दर यहाँ पे ऑथर आपको बता रहा है कि कंसर्न था दोनों इंडिपेंडेंट कंट्रीज में, pakistan और इंडिया में भी, कि शायद ये देश सर्वाइव नहीं कर पाएगा और कभी ऊपर नहीं आ पाएगा। लेकिन 1947 से लेके अभी तक pakistan ने बहुत सारी क्राइसिस फेल किए हैं, लेकिन अभी वाली जो क्राइसिस है वो थोड़ी सी ज़्यादा डिफिकल्ट है। और क्राइसिस का लेवल पॉलिटिकल रहा, कॉन्स्टिट्यूशनल रहा और टेररिज्म रहा। अब क्राइसिस और रेजिलियंस को यहाँ पे कंपेयर करते हुए ऑथर लास्ट में आपको ये कहता है कि pakistan का जो, जो रेजिलिएंट इकोनॉमी है, pakistan के ऊपर जो वर्ड लगा है रेजिलियंस, वो फेड हो रहा है। pakistan बहुत समय तक इस चीज़ को झेल नहीं पाएगा और बहुत सारे फैक्टर्स उसके पीछे ऑथर ने हमें बताए हैं। तो सबसे पहले pakistan क्या, क्या कंडीशन है, क्या ये सर्वाइव कर पाएगा, क्या pakistan इस चीज़ को झेल पाएगा? तो ऑथर कहते हैं कि देखिए, pakistan की इकोनॉमी अभी जो है वो एक परपेचुअल क्राइसिस के स्टेट में है, यानी कि जो बड़े फेवरिंग कंट्रीज़ हैं, जो लार्जेस्ट हैं, मासेस हैं, जो डोनर्स हैं, बेनिफिशरीज हैं, ठीक है, बेनिफिशरीज कह रहे हैं जो बेनिफिसेंस वाले डोनर्स हैं, नहीं आ, कि बड़ा इमोशनली और किसी मंत्री के साथ रिश्ता अच्छा है तो पैसे दे दिए। इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस चैरिटी की तरह अपनी फ्रेंडली कंट्रीज़ को पैसा प्रोवाइड कर रहे हैं। pakistan की इकोनॉमी अभी एक तरीके से चंदे पे, दान पे डिपेंडेंट है।
अब pakistan की क्राइसिस कह रहे हैं इतनी ऑर्डिनरी नेचर की हो गई है, एक आम बात हो गई है कि अब रेजिलियंस कहना pakistan के लिए सही नहीं होगा, क्योंकि जब नया साल आया तो जनवरी फरवरी के महीने में देखा कि क्राइसिस बहुत लेवल पे चली गई। pakistan में एक इकोनॉमिक क्राइसिस के साथ साथ ऐसी सिचुएशन देखी जा रही है, ऐसी कंडीशंस हैं जो कि pakistan में पिछले एक दशक में नहीं आई हैं। फाइनेंशियल टाइम्स ने अभी एक बोला कि Pakistan is on the brink of default and financial catastrophe. Now this statement is being talked, this this statement reveals कि pakistan का परसेप्शन क्या है। अब श्रीलंकन टाइप क्राइसिस हो सकती है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो डेलीगेशन आया, जो जिसको एग्रीमेंट करना था शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट के साथ, उन्होंने कहा कि 1.1 बिलियन डॉलर पहले आप क्या करेंगे, रिलीज करेंगे। और ये एक बहुत बड़ा सिचुएशन है pakistan के लिए। आईएमएफ का लोन सिक्योर करने के लिए पहले उसकी बात माननी पड़ेगी। और pakistan अभी तक आईएमएफ के साथ 23 एग्रीमेंट कर चुका है, यानी कि इतनी बार उसको आईएमएफ की ज़रूरत पड़ी है। तो यही ये कह रहे हैं कि ये डोनेशन पे, चंदे पे जिंदा है एक तरीके से। अब फाइनेंशियल अबिस का मतलब एक फाइनेंशियल लो और पॉलिटिकल ट्रबल्स। अब देखिए pakistan की इकोनॉमिक कंडीशन को ज़रा समझते हैं। pakistan की इकोनॉमिक कंडीशन को अगर आप देखेंगे तो इन्फ्लेशन वहाँ पे 28% का हो गया, यानी महंगाई बहुत ज़्यादा है। pakistan के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र 3 बिलियन डॉलर्स बचे हैं, जिससे कि आप not even one month import, एक महीने का आइटम भी आप इंपोर्ट नहीं कर सकते। आपकी कंट्री पे, आपकी कंट्री पे भयंकर तरीके से इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए जाएंगे। इसका नतीजा क्या होगा? इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस, आप कुछ भी इंपोर्ट नहीं कर पाएंगे, इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस, और आप फिर एक्सपोर्ट डिपेंडेंट हो जाएंगे। इंपोर्ट इंडिपेंडेंट रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा पाएंगे, एक्सपोर्ट डिपेंडेंट हो जाएंगे, और आप एक्सपोर्ट कर नहीं सकते क्योंकि आपकी इकोनॉमी इज़ वीक, तो एक्सपोर्ट डिपेंडेंट आप नहीं हो पाएंगे। pakistan के अगर करेंसी की बात करें तो एक डॉलर यानी pakistan के रुपया का 300। तो ये देखिए इंडिया के साथ भी आप कंपेयर कर लीजिए तो कहीं स्टैंड नहीं करता है। हालांकि रिपोर्ट आती है कि ह्यूमन राइट्स में बहुत अच्छा कर रहा है pakistan, बट I wonder कैसे कर रहा है, बिक गई है गवर्नमेंट वाला केस है। आ, ये pakistan की इकॉनमी का वर्स्ट स्टेट है। तो ये फैक्टर्स आप याद रखिएगा कि pakistan का इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा, फॉरेक्स रिजर्व कम और करेंसी अनस्टेबल। अब pakistan ने पहले भी ये दिक्कतें झेली हैं। जब न्यूक्लियर टेस्ट किया था 1998 में, नाइन बाई इलेवन का टेरर अटैक हुआ था तो आया कि उसामा बिन लादेन pakistan से है। 2008 का ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, तब भी यही लगा था कि pakistan सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इन तीनों कंडीशंस को pakistan सर्वाइव किया, लेकिन अभी वाली जो कंडीशन है वो हिस्टोरिकल इंस्टेंसेस के साथ कंपेरेबल नहीं है, है ना। यहाँ पे ऑथर हमको बताएंगे कहीं ना कहीं पे, जहाँ पे सिचुएशन बताएंगे, और ये कह रहे हैं ये सिचुएशन जो है ये फॉल कर रही है हफ्ते दर हफ्ते, और किसी भी तरीके का कोई सोल्यूशन नहीं निकाल पा रहा है कि इस ट्रेंड को कैसे रिवर्स किया जा सकता है। कह रहे हैं इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस हैं, फॉरेन करेंसी में पे नहीं कर सकते। इकोनॉमिस्ट ने ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया कि pakistan एक तरीके से डिफ़ॉल्ट में तो है। डिफ़ॉल्ट कब होता है? जब आपने लोन लिया है, पैसा लिया है, पर आप दे नहीं पा रहे, या आप सामने से सामान खरीद रहे पर उसका भी पेमेंट नहीं कर पा रहे, दूसरे देशों से खरीद रहे, तो आप डिफ़ॉल्ट में चले जाते हैं, है ना। और यहाँ पे आपको ये बता रहा है कि ये सारी सिचुएशन जो हमने अभी डिस्कस करी वो सब आ चुकी है। अब कह रहा है कि यहाँ पे देखिए अफगानिस्तान में अमेरिका का होना अभी तक आ, pakistan के लिए फ़ायदेमंद था, क्योंकि प्रीमियम जियोपॉलिटिकल लोकेशन थी और अमेरिका जैसा देश pakistan की मदद कर रहा था, क्योंकि उसके मिलिट्री एम्बिशंस थे उस रीजन में और उसमें pakistan कहीं ना कहीं सहायक की भूमिका निभाता है। अचानक से ऐसा क्या होगा कि तहरीक तालिबान ने pakistan के ऊपर अटैक किया, पेशावर में अभी जो अटैक हुआ और उसकी जिम्मेदारी ली। अब कह रहा है कि ये सब उस दौर में था, मतलब कि ये सब अमेरिका का सपोर्ट जब एक मिलिट्री डिक्टेटर चला रहा था pakistan को, परवेज़ मुशर्रफ। अब देखिए मिलिट्री डिक्टेटर कुछ भी करे, कितना भी ह्यूमन राइट वायलेशन करे, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी तो दे देता है, यानी सरकार के साथ कोई डील तो कर ही सकता है, फॉरेन गवर्नमेंट सरकार के साथ नेगोशिएशन तो कर ही सकती है, बिकॉज गवर्नमेंट बदलने नहीं वाली। लेकिन अब क्या हुआ है कि हमारे यहाँ जो pakistan में मतलब जो सिचुएशन हो गई है वहाँ पे मिस गवर्नेंस दिखने लग गई है, सबसे ये लोग चलाने लग गए। पॉलिटिकल कॉन्फ्रंटेशन शहबाज शरीफ की coalition party Pakistan democratic movement और belligerent former prime minister Imran Khan के बीच में स्टार्ट हो गया है। और इमरान खान ने तो 2018 से लेके अभी तक दो प्रोविंशियल असेंबलीज को भी डिसॉल्व कर दिया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है कि 67% pakistan की पॉपुलेशन एक ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पे इलेक्टेड गवर्नमेंट ही नहीं है, यानी कि केयर टेकर गवर्नमेंट्स रोल प्ले कर रही हैं। तो pakistan की आम जनता, आवाम तो परेशान बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और अब ये सब चीज़ें जो हैं ये बढ़ने वाली हैं। अभी रिसेंट में भी एक आ, मुद्दा आ रहा है कि कमर जावेद बाजवा जो कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, है ना, और इमरान खान हैं, इनके बीच में वहाँ की कोर्ट में बैटल चल रहा है। कोर्ट फैसला सुना देगी, अगर इमरान खान के खिलाफ सुनाया तो इमरान खान डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे, कंटेस्टिंग इलेक्शन से रोक दिए जाएंगे, और फिर ये क्या होगा, ये इमरान खान ऑपोजिशन को और भड़का देगा। तो एक तरह की पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी आपको इस देश में देखने को मिलेगी कि पॉलिटिकल सिचुएशंस ही क्लियर नहीं है कि ये देश में आगे होने क्या वाला है। अब पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी खतरनाक होती है। दूसरी बात, ऑथर यहाँ पे टेरर शैडो में आपको यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आतंकवाद जो है वो बढ़ गया, और आपको यहाँ पे ये बता रहे हैं कि देखिए आतंकवाद जब हुआ ना तो वहाँ के जो बेसिकली जो आर्मी के स्टाफ थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वो यूके चले गए। तो pakistan को प्रेशर है मल्टीपल साइड से। पहला, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन बहुत ज़्यादा है, रेफ्यूजी क्राइसिस स्टार्टिंग से थी और आज वो माइनॉरिटी क्राइसिस में तब्दील हो गई है। अनएम्प्लॉयमेंट लेवल्स जो हैं यूथ में काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, मिलिट्री का पॉलिटिकल मैटर्स में कंट्रोल इंटरफेरेंस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है।
ऑपोजिशन भी स्ट्रांग नहीं है, फोकस्ड नहीं है, और टेरर इंसिडेंट्स जो हैं वो ह्यूमन राइट्स क्राइसिस को और बढ़ा सकते हैं, जैसा कि अभी तहरीक तालिबान के बॉम्ब ब्लास्ट से हमें देखने को मिला। तो pakistan की कंडीशंस के ऊपर प्रेशर मल्टीपल साइड से, pakistan की कुछ करंट, pakistan में आप 67% पॉपुलेशन का भी लिख सकते हैं, 67 population percent population not without elected government, not with elected any elected government. तो ये जब आपने सिचुएशन समझ ली, लिख लिया और इसको याद कर लिया, तो आप इसको आंसर राइटिंग के पॉइंट में भी लिख सकते हैं। कहीं पे श्रीलंका के ऊपर क्वेश्चन आ जाए, कहीं पे pakistan के ऊपर क्वेश्चन आ जाए, या इंडिया की इकोनॉमी पे क्वेश्चन आ जाए कि इंडिया की इकोनॉमी कैसे रेजिलिएंट है, इंडिया की इकोनॉमी ने कैसे रेजिलियंस शो किया है, तो वहाँ पे आप ये क्राइसिस, श्रीलंका की ट्विन डेफिसिट, भाई श्रीलंका में क्या हुआ था, ट्विन डेफिसिट क्राइसिस थी, है ना, फॉरेन रिजर्व भी नहीं है, कैपिटल अकाउंट का कैपिटल अकाउंट भी कम हो गया है, ट्विन डेफिसिट। और pakistan की बात करें तो pakistan की अगर हम बात करें तो मल्टीफोल्ड क्राइसिस है, ट्विन डेफिसिट भी है, मल्टीफोल्ड क्राइसिस भी है, आईएमएफ के साथ कॉन्फ्लिक्ट है। तो आईएमएफ हो गया, ये हो गया। तो अब हम इसको जीएस टू में देखो ले सकते हैं जब रिलेशंस की बात करेंगे, पर लार्जली आज जो editorial डिस्कस हुआ है वो जीएस थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हुआ है, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से हुआ है। मिलते हैं आपसे अगले editorial में। This was Harshvardhan Tripathi signing off. Comment section में जरूर बताइएगा editorial बढ़िया लगा कि नहीं लगा, आपको समझ में आया कि नहीं आया। और हाँ, इस पीडीएफ को पढ़ना ना भूलें, इस चैनल को सब्सक्राइब ना करना ना भूलें, क्योंकि हम शॉर्ट में 10 से 12 मिनट में आपको पूरा editorial सिंपल शब्दों में समझाते हैं। मिलते हैं आपसे अगले editorial में।